Hello and welcome friends, Microsoft S Q L server सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। और आज की ये वीडियो एसक्यूएल सर्वर को लेकर के है। और इसमें अगर कोई कॉलम आप बनाते हैं और कॉलम बनाते समय कुछ लिखने में मिस्टेक हो जाती है तो फिर प्रॉब्लम बहुत क्रिएट होती है। आप सोचते हैं कि उसको एडिट करें पर वो एडिट होती नहीं है, प्रॉब्लम आती है। तो आज उसी पर डिस्कस करेंगे कि कॉलम बन अगर आपने क्रिएट किया है एसक्यूएल सर्वर में तो वो कॉलम में अगर कुछ मिस्टेक हो जाती है तो फिर उसे सही कहाँ से करेंगे जा करके। सबसे पहले आप कनेक्ट हो जाइए इंटरनेट से और आपको ये साइड बार दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर database पे जाकर के न्यू database मैं बना लेता हूँ। इस database को मैं नाम दे देता हूँ करेक्ट, ठीक है, क्योंकि करेक्ट ही करना है हमें तो यहाँ पे करेक्ट कर देंगे। तो ये करेक्ट नाम दे दिया इसे। और यहाँ पे database पे अगर क्लिक करते हैं तो ये करेक्ट database हमें दिखाई पड़ेगा। डबल क्लिक करता हूँ, यहाँ टेबल्स नजर आएंगी और यहाँ टेबल्स पे जाकर के राइट क्लिक करके और फिर यहाँ पे टेबल बना लेते हैं। तो ये टेबल पे जाएंगे सीधा सीधा और यहाँ पे करेंगे लाइक हम कर देते हैं रोल नंबर, तो ये रोल कर दिया हमने और यहाँ पे अंडरस्कोर लगा के नंबर कर देंगे तो रोल नंबर हो जाएगा ये, ठीक है। रोल नंबर करने के बाद इसे एन कैरेट डेटा टाइप रखेंगे और यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर सीधा सीधा मैं रख लेता हूँ नेम, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके तब रखेंगे, ये हो गया, ये N A M E name, name रख लिया हमने, इसे भी एन कैर रखता हूँ। फिर यहाँ पे आते हैं नीचे, नीचे आने के बाद क्या करना है, यहाँ पर सब्जेक्ट का नाम लिखना है। तो यहाँ पे लिख देता हूँ कंप्यूटर, ठीक है। तो ये देखिए कंप्यूटर की स्पेलिंग जानबूझकर मैंने मिस्टेक कर दी। और फिर यहाँ पर आते हैं, फिर इंग्लिश लिखते हैं, तो इंग्लिश तो सही लिख दिया मैंने। और फिर यहाँ पे लिख देता हूँ मैं फिजिक्स, ठीक है। तो फिजिक्स फिजिक हो गया, यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई। और बस अब इसको यहाँ से ये अलाउ नल्स ये हटा देते हैं, इसको हटा देता हूं। अब चाहते हैं रोल नंबर को प्राइमरी की बनाना, तो प्राइमरी की यहाँ पर राइट क्लिक करके आप बना सकते हैं। यहाँ पे जाइए, राइट क्लिक कीजिए और प्राइमरी की आप बना लीजिए, इजीली बना सकते हैं। ये सेट प्राइमरी की दिया हुआ है, यहाँ से आप प्राइमरी की बना लीजिए इसे। तो ये प्राइमरी की बन गई। अब इसको क्लोज कर देते हैं। अब प्रॉब्लम ये है, इसको सेव कर देते हैं पहले। तो यहाँ पे स्टूडेंट का database है, तो स्टूडेंट डेटा कर देता हूं, इसको नाम दे देता हूं टेबल को स्टूडेंट डेटा, ठीक है। तो अब ये स्टूडेंट डेटा टेबल पे डबल क्लिक करेंगे तो नीचे स्टूडेंट डेटा आपको दिखाई पड़ेगा। अगर नहीं दिखाई पड़ता है तो यहाँ पर जाकर के रिफ्रेश पे करना है क्लिक। ये जो रिफ्रेश दिखाई पड़ रहा है इस पे क्लिक कर दीजिए और फिर इस पे डबल क्लिक करता हूँ तो अब आपको ये स्टूडेंट डेटा नजर आएगा। इसको एक बार और रिफ्रेश कर देते हैं यहाँ से, तो ये देखिए ये स्टूडेंट डेटा नजर आने लगा। अब इसको आप देखना चाहते हैं कि ये देख कैसा रहा है, तो यहाँ एडिट टॉप दो सौ रोज ये कर दीजिए, तो ये इस तरीके से दिख रहा है। अब ये चीजें आपको साफ साफ दिखाई नहीं पड़ रही हैं, तो यहाँ से खींच खाच के इसको बढ़ा लीजिए। अब ये रोल नंबर वन है और रोल नंबर वन जो स्टूडेंट है उसका नाम है राम, आर एम राम लिख देता हूँ मैं यहाँ पे। और कंप्यूटर में इनको मार्क्स मिले फोर्टी फाइव, फिर फिफ्टी सिक्स, फिर यहाँ सिक्सटी सेवन। तो ये तो हमने दे दिया, लेकिन तभी हमें दिखा कि ये कंप्यूटर जो लिखा हमने वो गलत हो गया। तो ये अब सही कैसे होगा, सही करने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा हमें, तो यहाँ ऑब्जेक्ट एक्सप्लोरर पे चलते हैं और यहाँ से हमें कहाँ जाना है, डबल क्लिक करना है, कॉलम्स पे जाना है, यही कॉलम हमें सही करना है। तो डबल क्लिक कॉलम पे भी कर दीजिए। अब ये सारी चीजें आपको नजर आएंगी जो जो चीजें हैं, ठीक है। अब यहाँ पर किसको किसको सही करना चाहते हैं, तो यहाँ कंप्यूटर को सही करना चाहते हैं, तो यहाँ पर राइट क्लिक करता हूं और फिर यहाँ पर आपको ये इस तरीके से दिखाई पड़ेगा। तो यहाँ से आप इसको सही नहीं कर पाएंगे। ठीक है, आपको करना क्या है मैं बता देता हूं। यहां पर जाना है, जो आपका जो टेबल बना है वहां पर जाइए और यहां पर आकर के आपको दिखाई पड़ेगा इसमें डिजाइन, तो यहाँ डिजाइन पे आ जाना है आपको। जैसे डिजाइन पे आएंगे तो ये इस तरीके से डिस्प्ले होगा। अब ये फिजिक को बना दीजिए फिजिक्स और इसको बना दीजिए कंप्यूटर, तो यू छूट गया था तो उसको यू भी लगा देता हूं मैं, कंप्यूटर, इस तरीके से ये कर दिया हमने। और अब इसको क्लोज कर देता हूं, तो क्लोज कर दिया, यस कर देता हूं, इसको सेव कर देता हूं, तो ये सेव भी हो गया। अब यहां पर डबल क्लिक करता हूं मैं तो ये जो है कंप्यूटर सही हो गया है। अब ये दिख नहीं रहा है, इसको रिफ्रेश करना होगा एक बार। तो यहां से जाकर के राइट क्लिक करिए और यहां से इसको रिफ्रेश कर दीजिए एक बार। एक बार रिफ्रेश कर देंगे आप तो फिर ये आपको दिखाई पड़ने लगेगा जो भी आपका रिकॉर्ड आपने एंटर करवाए हैं। तो ये कॉलम्स पे जाइए और अब देखिए ये कंप्यूटर की स्पेलिंग भी सही हो गई है और फिजिक्स की भी स्पेलिंग सही हो गई है। तो I hope कि ये बात समझ में आ गई होगी कि कॉलम को एसक्यूएल सर्वर में कैसे एडिट किया जाए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती हो तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.